हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर अविनाश और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel health kitchen podcast. दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल एक ऐसी चीज है जो कि आपके हार्ट डिजीजेस को पैदा करने के लिए एक बहुत ही मेजर रिस्पॉन्सिबल फैक्टर है। दो तरह के कोलेस्ट्रॉल्स हमारी बॉडी के अंदर पाए जाते हैं। एक होता है एलडीएल कोलेस्ट्रॉल और एक होता है एचडीएल कोलेस्ट्रॉल। एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल जो होता है, ये हमारी आर्टरीज के अंदर जम जाता है, वहां पर ब्लॉकेज पैदा करने का काम करता है और हमारे लिए बुरा होता है। वही एचडीएल कोलेस्ट्रॉल जो होता है, ये गुड कोलेस्ट्रॉल कहलाता है क्योंकि ये प्रोटेक्टिव होता है, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है, हमारे हार्ट को प्रोटेक्ट करता है और एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करता है। वैसे तो कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए लाइफस्टाइल और वेट मैनेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं, लेकिन इसके साथ-साथ कुछ ऐसी होम रेमेडीज भी हैं, कुछ ऐसी हर्ब्स भी हैं जो कि कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा छह ऐसी हर्ब्स जो कि आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती है और आपके हार्ट को प्रोटेक्ट करती है, हार्ट डिजीजेस से, ब्लॉकेज से और हाई ब्लड प्रेशर से। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आगे भी इस तरह की बहुत ही सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। तो चलिए दोस्तों, अब बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और इन छह हर्ब्स के बारे में डिटेल में आपसे बात करते हैं। सबसे पहली चीज जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करने के लिए, वो है गार्लिक। जी हाँ, लहसुन एक बहुत ही अच्छी चीज है आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए। लहसुन के अंदर एक ऑर्गेनिक सल्फर कंपाउंड पाया जाता है जिसको बोलते हैं एलिन, और ये एलिन ही रिस्पॉन्सिबल होता है इसके अंदर पाई जाने वाली सभी थेराप्यूटिक प्रॉपर्टीज के लिए। लहसुन आपके एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और एचडीएल यानी गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। इसके साथ-साथ आपके बीपी को भी कंट्रोल करने में काम आता है। एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी इसके अंदर होती है। ओवरऑल आपकी कार्डियो प्रोटेक्टिव जितनी भी चीजें होती हैं उनमें सबसे बेहतर चीज जो आपके लिए हो सकती है वो है गार्लिक।
एक दिन में एक से दो क्लोव्स गार्लिक के आप ले सकते हैं। सुबह खाली पेट पानी के साथ इसको आप चबाकर भी ले सकते हैं या फिर इसको सप्लीमेंट्स के रूप में भी ले सकते हैं। बहुत सारे अचार भी आते हैं गार्लिक के, जो कि सिरके के अंदर होते हैं। तेल वाला नहीं, सिरके के अंदर जो अचार होता है गार्लिक का, उसको भी आप ले सकते हैं। दिन में दो तीन बार इसका रेगुलर यूज जरूर करना चाहिए। दूसरी चीज जो आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करती है वो है ग्रीन टी। जी हाँ, ग्रीन टी टेस्ट में भी अच्छी होती है, आपको रिफ्रेशमेंट भी फील होता है और ये साथ-साथ आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम कर देती है। ये आपके एलडीएल को घटाती है और एचडीएल को बढ़ाती है। ग्रीन टी पीने से आपके गट के अंदर कोलेस्ट्रॉल का अब्जॉर्प्शन कम हो जाता है, यानी पेट के अंदर फैट्स का अब्जॉर्प्शन कम हो जाता है। और चूँकि इसके अंदर एंटी इंफ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज भी होती है, तो ओवरऑल आपके हार्ट को प्रोटेक्ट करने का काम भी ग्रीन टी करती है। एक दिन में दो से तीन कप्स आपको लेने चाहिए ग्रीन टी के बिना शुगर के, जिससे आप इसका बेस्ट बेनिफिट हासिल कर सकते हैं। तीसरी होम रेमेडी जो आपको मैं सजेस्ट करूँगा वो है धनिया। जी हाँ, कोरिएंडर सीड्स या धनिया बहुत ही फायदेमंद है। वैसे तो हमारे खाने में इंडियन करीज में आम तौर पर इसका काफी यूज होता है, लेकिन अगर इसको आप थेराप्यूटिक तौर पर लेना चाहते हैं तो भी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। आयुर्वेदिक मेडिसिन्स में बहुत सारी इसको यूज किया जाता है और ये आपके कोलेस्ट्रॉल को घटाने का भी काम करता है। धनिए के वैसे तो बहुत सारे और भी बेनिफिट्स हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, ये आपके दिमाग को भी मजबूत करता है, बालों को स्ट्रेंथन करता है, आपकी आईसाइट को भी इंप्रूव करता है। लेकिन जो इसका बेसिक सबसे बड़ा बेनिफिट है वो है आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने का। इसको आप भून कर खा सकते हैं, काफी टेस्टी होता है। आप सौंफ के साथ भुना हुआ धनिया का बीज मिला सकते हैं, मिश्री के साथ मिलाकर इसको ले सकते हैं, नारियल के साथ मिला के ले सकते हैं। तो ओवरऑल बहुत सारे टेस्टी तरीके हैं जिनसे आप इसको ले सकते हैं। एक दिन में एक से दो चम्मच तक धनिए के बीज आप ले सकते हैं और आपके कोलेस्ट्रॉल को बहुत जल्दी ये घटाने का काम करेगा। चौथी है आईएसएफ गोल की भूसी। जी हाँ, आईएसएफ गोल की भूसी बहुत ही फायदेमंद है आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए। इनफैक्ट अभी रिसेंटली यूएसएफडीए ने भी इसको अप्रूव कर दिया है और इसका जो क्लेम था कि ये आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करती है उसको एक्सेप्ट कर लिया है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर यूएसएफडीए किसी को अप्रूव कर रहा है तो वो कुछ तो असरदार होगी। इसके अंदर बहुत ज्यादा फाइबर पाया जाता है, सॉल्यूबल फाइबर पाया जाता है, और सॉल्यूबल फाइबर जो होता है ये आपके गट के अंदर से फैट के अब्जॉर्प्शन को स्लो डाउन कर देता है और ब्लड के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करता है। तो एक से दो चम्मच तक इसबगोल की भूसी आप ले सकते हैं रोजाना पानी के साथ या दही के साथ, और इससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ही तरीके से कम होगा। और चूंकि इसके अंदर फाइबर बहुत ज्यादा होता है तो अगर आपको कोई डाइजेस्टिव प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिपेशन वगैरह की, तो उसमें भी इसका काफी अच्छा इफेक्ट आपको मिलेगा। पांचवी जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए, वो है फेनुग्रीक सीड्स, यानी मेथी का दाना। मेथी का दाना बहुत ही फायदेमंद है। वैसे तो आमतौर पर लोग इसको यूज करते हैं डायबिटीज को मैनेज करने के लिए, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज भी पाई जाती है और इसके अंदर एक कॉम्पाउंड पाया जाता है जिसे सपोनिन कहते हैं। ये सपोनिन आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती है और इसके साथ-साथ जो इसके अंदर फाइबर पाया जाता है वो फाइबर आपके लिवर के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल बन रहा है उसे भी कम करने का काम करता है। तो ओवरऑल आपके कोलेस्ट्रॉल प्रोफाइल को मैनेज करने के लिए, मेंटेन करने के लिए मेथी का बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। एक से दो चम्मच तक मेथी आप ले सकते हैं पानी में भिगोने के बाद, सुबह नाश्ता करने से पहले या फिर नाश्ता करने के फौरन बाद। Last but not the least, मैं आपको सजेस्ट करूंगा आंवला। अगर आप अपना कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करना चाहते हैं तो आंवला विटामिन सी का भरपूर सोर्स है और इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में मिलता है। आंवला से आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम होता है और चूंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज्यादा होते हैं तो ये आपकी बॉडी के अंदर एथेरोस्क्लेरोसिस यानी नसों का सख्त होना, उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल जमने की वजह से जो सख्ती आ जाती है उसे कम करने का काम करता है। और इसके साथ साथ कोरोनरी आर्टरी डिजीजेस से भी हमें ये महफूज रखता है आंवला। तो आंवला आप ले सकते हैं, ये बहुत ही फायदेमंद है ओवरऑल आपकी हेल्थ के लिए। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जिसके बारे में आगे कभी फिर पूरी वीडियो बनाएंगे आंवला के बारे में। बट फिलहाल आप जान लीजिए कि अगर आप अपना कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करना चाहते हैं तो आंवला आपके लिए एक बेशकीमती चीज है। एक से दो आंवला आप ले सकते हैं रोजाना। कच्चा खाना मुश्किल होता है क्योंकि इसका टेस्ट काफी कसैला और खट्टा होता है, तो इसको आप मुरब्बे की शक्ल में ले सकते हैं।
मुरब्बा अगर ले रहे हैं और उसको आपने चीनी में बनाया है तो पहले धो लीजिए ताकि जो एक्सेस शुगर है वो खत्म हो जाए और उसके बाद आप इस आंवले के मुरब्बे को ले सकते हैं। आंवले का अचार भी आता है और आंवले की कैंडीज भी आती है। कैंडीज में नो डाउट शुगर वगैरह ज्यादा मिला हुआ होता है, तो वो मैं उतना सजेस्ट नहीं करता हूँ। आप आंवले का मुरब्बा ले लीजिए धोने के बाद, या फिर आंवला ऐसे ही कच्चा भी आप खा सकते हैं, या फिर उसको आप आंवले का पीसा हुआ जो पाउडर आता है वो भी आप ले सकते हैं, बहुत ही फायदेमंद है। अगर आप पाउडर ले रहे हैं तो एक से दो चम्मच तक आंवले का पाउडर आप रात को सोते समय गुनगुने पानी से लीजिए। और अगर आप आंवले का मुरब्बा ले रहे हैं या आंवला कच्चा खा रहे हैं तो सुबह खाली पेट लेना उसका बेस्ट होता है आपके लिए। तो दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल एक ऐसी चीज है जिसको मैनेज करना टाइमली मैनर में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो जो हर्ब्स और जो होम रेमेडीज मैंने आपको बताई, उनको आप अपनी डाइट और लाइफस्टाइल के साथ और एक्सरसाइज के साथ जरूर ऐड करिए, ताकि आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने की स्पीड और ज्यादा हो जाए और आप जल्दी से जल्दी कोलेस्ट्रॉल से छुटकारा पा सकें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ न कुछ नया जरूर सीखा होगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड या इस टॉपिक से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई सवाल है, तो आप मुझसे इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी नीचे दिया हुआ है, वहाँ आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर अविनाश आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूँगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।